तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारा यूट्यूब चैनल Samrat Academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है विकाश स्टूडेंट। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के सोशल साइंस के जो Economics पार्ट होता है, Economics सब्जेक्ट, उसके बारे में, ठीक है। देखिए स्टूडेंट, ये चीज़ है कि जो सोशल साइंस है वो आपका हिस्ट्री से और जियोग्राफी से और सिविक्स से और Economics से मिलकर बना होता है। तो हिस्ट्री का जितना मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर था मैंने चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिया है, उसी तरह जियोग्राफी का भी मैंने करा दिया है और नागरिक शास्त्र का भी मैंने करा दिया, सिविक्स का। और लास्ट पॉइंट आपका बचा है Economics, मात्र चार इस चैप्टर में चार दिन में इसका भी काम खत्म, मतलब सोशल साइंस पूर्ण रूप से आपका खत्म हो गया स्टूडेंट, ठीक है, समझ रहे हैं। अगर हिस्ट्री या जियोग्राफी सिविक्स का नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में मैराथन क्लास उसका डाल दूंगा लिंक, वहाँ से आप एक बार क्लिक करेंगे दो घंटे का डेढ़ घंटे का ऐसे एक लगातार ही वीडियोज़ देख पाएंगे। अगर सिंगल बाई सिंगल भी देखना है तो प्ले लिस्ट पे चले जाइए और वहाँ पे आप सर्च देखेंगे तो इतिहास ये कई वीडियो में पूरा चैप्टर सही क्लोज वो लिखा रहेगा, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप पढ़ लेंगे, ठीक है। तो उसी तरह आपको मैराथन देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, एक लगातार ही देख लीजिए, या तो चैप्टर वाइज देखना तो वहाँ से देख सकते हैं। इस वीडियो का टारगेट मैंने पाँच सौ लाइक रखा, क्योंकि देखिए लास्ट पॉइंट है, अब इस ये समाप्त हो जाएगा, फिर इसके बाद सोशल साइंस पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो Economics का पहला चैप्टर जो आपका विकास है, development, विकास आज हम डिस्कस करेंगे और विकास के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे उसे लिखित सहित बहुविकल्पीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय, जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब करेंगे और वो क्वेश्चन करेंगे जो कि दो हज़ार इक्कीस board exam में आने के चांसेस हैं स्टूडेंट, ठीक है। चलिए वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ शेयर कर लीजिए और चैनल पे आप प्लीज़ नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पाँच सौ लाइक का जो मैं टारगेट रखा हूँ स्टूडेंट, इसको प्लीज़ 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 आप लोग इसको जरूर अचीव कराइए, ठीक है। चलिए तो हम बढ़ेंगे बहुविकल्पीय प्रश्न की ओर और जैसा कि जानते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आप लोग आप नोट कॉपी अपना ले लीजिए और लिखिए क्वेश्चन नंबर पहला स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर पहला स्टूडेंट ये बोल रहा है कि विकास का महत्वपूर्ण घटक है, विकास का महत्वपूर्ण घटक है, बताइए स्टूडेंट, आय कि औसत आय कि राष्ट्रीय विकास कि उच्च विकास, इन चारों ऑप्शन में से आप ये बताइए कि विकास का महत्व घटक कौन से हैं, ठीक है स्टूडेंट, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। सबको मालूम है कि जो विकास का अगर महत्वपूर्ण घटक है वो आय है, क्या स्टूडेंट, आय है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला आपने तो बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर लिया। क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा स्टूडेंट ये पूछ रहा है कि विश्व विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है। कह रहा है स्टूडेंट ये कि विश्व विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है स्टूडेंट, मुद्रा बैंक कि विश्व बैंक कि सहकारी बैंक कि एशिया बैंक। चलिए स्टूडेंट बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए आंसर मैं इसका सही बता देता हूँ आप लोगों को कि विश्व विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है, तो विश्व बैंक प्रकाशित करता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर दूसरा भी क्लियर हो गया है। क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा स्टूडेंट यह है, कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य के प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। निम्न में से किस राज्य के प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, हरियाणा, बिहार, राजस्थान, मेघालय। चलिए स्टूडेंट बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो मैं इसका सही आंसर आप लोगों को बता दूं कि किस राज्य के प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, तो हरियाणा की। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। इन चारों में से जो हरियाणा है उसकी प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा का आंसर आपने क्लियर कर लिया है। क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा स्टूडेंट यह है कि निम्नलिखित देशों में से किस देश का मानक मानव विकास, निम्नलिखित देशों में से किस देश का मानव विकास सूचकांक, ठीक है, 2016 के अनुसार भारत में अधिक ऊंचा है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान की नेपाल। चलिए इसका सही आंसर बताइए। चलिए मैं इसका सही आंसर आप लोगों को बता देता हूँ। कह रहा है कि निम्नलिखित देशों में से किस देश का मानव विकास सूचकांक 2016 के अनुसार भारत से अधिक ऊंचा है, तो श्रीलंका। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन के क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा भी आपने क्लियर कर लिया, नो डाउट आपको होगा क्वेश्चन नंबर चौथे में। तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर। क्वेश्चन नंबर पांचवा स्टूडेंट ये बोल रहा है जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है। कह रहा है कि सामान्यतः किस देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है, प्रति व्यक्ति आय, औसत साक्षरता दर, कि लोगों की स्वास्थ्य स्थिति, की ये सभी। चलिए स्टूडेंट बताइए कि कौन सा आंसर सही होगा इसमें से, ठीक है। तो मैं इसका सही आंसर आप लोगों को बता दूं, कह रहा है कि सामान्यतः किसी देश का जो विकास होता है वो किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है, तो ये सभी के द्वारा। आप ही बताइए। देखिए प्रति व्यक्ति आय पर भी, औसतन साक्षरता की दर पर भी और लोगों की स्वास्थ्य की स्थिति, इन तीनों कंडीशन को फॉलो करते हुए किसी देश के विकास के आधार पर निर्धारित किया जा सकता है। स्टूडेंट ऑप्शन डी से लिए क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्लियर, क्वेश्चन नंबर छठवें की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया आपकी स्क्रीन पे। कह रहा है कि मान लीजिए कि एक देश में चार परिवार है, एक देश में कितने परिवार है, चार। इन परिवारों की प्रति व्यक्ति आय देखिए पाँच हज़ार है। अगर तीन परिवारों की आय क्रमशः देखिए चार हज़ार और सात हज़ार और पाँच हज़ार है, तो ये चौथे परिवार की आय क्या होगी स्टूडेंट। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। पचहत्तर सौ, तीन हज़ार, दो हज़ार की छः हज़ार, तो इसका सही आंसर हो जाएगा छः हज़ार स्टूडेंट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी की है, एनसीईआरटी तो इस क्वेश्चन को आपको एकदम ढंग से याद कर लेना, ठीक है। कितना, छः हज़ार, ये क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर छठवां क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर सातवां बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां है कि सर्वाधिक वितरण प्रणाली का तात्पर्य है, सर्वाधिक वितरण प्रणाली का तात्पर्य है आवश्यक वस्तुओं की कम मूल्य पर उपलब्धता, महंगाई को कम करना, कि लोगों की आर्थिक सहायता करना, कि खाद्य उपलब्धता। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही हो, होगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए मैं इसका सही आंसर आप लोगों को बता देता हूँ। कह रहा है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली का तात्पर्य है तो आवश्यक वस्तुओं की कम मूल्य पर उपलब्धता। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन के क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सातवां क्लियर हो गया ना स्टूडेंट। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर आठवां बोल रहा है जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि मानव विकास के मानक निम्नलिखित में से कौन से हैं। मानव विकास के मानक निम्नलिखित में से कौन से हैं? स्वास्थ्य की स्थिति, विकास की स्थिति, कि मानव का संपूर्ण विकास, कि राष्ट्रीय विकास। चलिए इन चारों ऑप्शन में बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा student. Very very most important question है। तो मैं इसका सही आंसर आप लोगों को बता देता हूँ स्टूडेंट कि मानव विकास के मानक निम्नलिखित में से कौन से हैं, तो स्वास्थ्य की स्थिति।
तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा सही है, स्वास्थ्य की स्थिति, ठीक है स्टूडेंट। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां क्लियर हो गया ना। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ स्टूडेंट ए है कि बी एम आई का तात्पर्य निम्नलिखित में से है। बी एम आई का तात्पर्य निम्नलिखित में से है स्टूडेंट, बताइए मानव विकास सूचकांक कि शरीर द्रव्यमान सूचकांक कि मानव का संपूर्ण विकास के उपयुक्त सभी। बताइए स्टूडेंट चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो मैं सही आंसर बता देता हूं कि बी एम आई का तात्पर्य निम्नलिखित में से है स्टूडेंट, तो ऑप्शन बी शरीर का द्रव्यमान सूचकांक होगा, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ आपने नोट कर लिया। क्वेश्चन नंबर दसवें की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां लास्ट क्वेश्चन वो विकल्पीय का स्टूडेंट कि मानव विकास रिपोर्ट 2019 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ था? एक सौ पच्चीसवां, एक सौ चौबीसवां, एक सौ उनतीसवां कि एक सौ तीसवां। चलिए स्टूडेंट बताइए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टूडेंट इसका सही आंसर हम बता देते हैं। तो मानव विकास रिपोर्ट 2019 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ था? एक तो एक सौ उनतीसवां, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा सही आंसर। तो देखिए स्टूडेंट टोटल मैंने ten most important objective question बहुविकल्पीय आपने डिस्कस कर दिया हूँ। इस दसों क्वेश्चन को दोहरा के आपको जाना एग्जाम में, ठीक है स्टूडेंट। चलिए अगर आपने बहुविकल्पीय प्रश्न अच्छे से नोट कर लिया है तो हम लोग अति लघुत्तरीय प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अब उसको आप लोग नोट कीजिए जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए आपकी स्क्रीन पे आ गया है अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अति लघु उत्तरीय प्रश्न पहला प्रश्न हम लेट नहीं करेंगे, तुरंत बताएंगे आपको। पहला प्रश्न यह है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आप क्या समझते हैं? Very very most important question. सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आप क्या समझते हैं? तो स्टूडेंट देखिए उत्तर लिखिए कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आशय उस वितरण प्रणाली से है जिसमें उपयोग की कुछ वस्तुओं अथवा खाद्य पदार्थों को न्यूनतम मूल्य पर उपलब्धता कराया जाता है। Student very very most important है। क्वेश्चन नंबर पहला उम्मीद करता हूँ आपने क्लियर कर लिया इसको, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला क्लियर हो गया स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा आप लोग नोट कीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है कि शरीर का द्रव्यमान सूचकांक मापने का सूत्र बताइए। कह रहा है कि शरीर द्रव्यमान सूचकांक मापने का सूत्र बताइए। तो स्टूडेंट शरीर द्रव्यमान सूचकांक मापने का सूत्र निम्नलिखित है, कौन कौन? तो शरीर द्रव्यमान सूचकांक जब निकालते हैं बीएमआई, तब व्यक्ति का भार वो भी किलो में होना चाहिए और भाग देते थे हम लंबाई स्क्वायर मीटर में, ठीक है। तो यहाँ से आपका शरीर द्रव्यमान सूचकांक निकल जाता है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए ये फार्मूला याद होना चाहिए आपको, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर बढ़ चलते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, कह रहा है कि विकास से क्या तात्पर्य है। कह रहा है कि आप बताइए कि विकास से आपको क्या तात्पर्य है। तब विकास किसी देश के सर्वांगीण विकास पर निर्भर करता है। स्वतंत्रता, सुरक्षा तथा समानता आदि विकास के महत्वपूर्ण भाग हैं स्टूडेंट। देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है कि विकास से आप क्या समझते हैं। स्टूडेंट इन सारे प्रश्नों को आपको क्लियर करके जाना, समझ रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा के लिए क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं।
चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर चौथा आपकी स्क्रीन पे आ गया है। कह रहा है कि केरल के अन्य राज्यों की तुलना में शिशु मृत्यु दर कम क्यों है? केरल के अन्य राज्यों की तुलना में शिशु मृत्यु दर कम क्यों है? तो स्टूडेंट देखिए उत्तर आप क्या लिखेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उत्तर यह लिखेंगे कि स्वास्थ्य और शिक्षा की मौलिक सुविधाएँ पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होने के कारण केरल में शिशु जो दर है वो कम है स्टूडेंट। तो इस प्रकार आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है स्टूडेंट। इन सारे प्रश्नों को आपको नोट करके याद करके जाना है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर बढ़ चलते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर पाँचवा देखिए यह है कि प्रति व्यक्ति आय की गणना किस प्रकार की जाती है? प्रति व्यक्ति आय की गणना किस प्रकार की जाती है? तो स्टूडेंट देखिए आप उत्तर लिखे कि प्रति व्यक्ति आय की जो गणना कुल आबादी द्वारा देश की कुल आय को विभाजित करके की जाती है स्टूडेंट। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पे आ गया, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको नोट कर लीजिए तुरंत स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर छठा है, सभी प्रश्न पूछे गए हैं बोर्ड पहले जो भी board exam हुए हैं बहुत बार पूछे गए हैं। ये क्वेश्चन तो बहुत मोस्ट है कि वे संसाधन जिनका एक बार प्रयोग करके पश्चात वे स्वतः समाप्त हो जाते हैं कौन से हैं? बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि वे संसाधन जिनका एक बार प्रयोग करने के पश्चात वे स्वतः समाप्त हो जाते हैं कौन से हैं? बहुत ही मोस्ट पॉपुलर प्रश्न है। तो स्टूडेंट देखिए उत्तर लिखिए कि वे संसाधन जिनका एक बार प्रयोग करने के पश्चात वे स्वतः समाप्त हो जाते हैं आणवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। कौन? आणवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं, जिनका एक बार यूज़ कर दिया जाए तो वो स्वतः अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्लियर हो गया ना। क्वेश्चन नंबर सातवें के ऊपर चलते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर सातवां देखिए यह है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के दो लाभों की विवेचना कीजिए। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के दो लाभों की विवेचना करने के लिए बोला है तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली के दो लाभ निम्नलिखित हैं। कौन कौन दो लाभ निम्नलिखित है तो इस स्लैब में आपको देखने को मिलेगा। और पहला नोट कीजिए कि गरीब लोगों को नियंत्रित मूल्य पर आवश्यक वस्तु मिलती है। एंड दूसरा यह है कि खाद्यान्न तथा आवश्यक वस्तुओं का न्यायोचित वितरण किया जाता है स्टूडेंट। यह क्वेश्चन, यह दूसरा पॉइंट इसका है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के दो लाभ पूछा था, दोनों लाभ मैंने बता दिया स्टूडेंट, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर अग्रसर होते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां स्टूडेंट आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कह रहा है कि मानव विकास सूचकांक की अवधारणा को किसने प्रतिपादित किया? मानव विकास सूचकांक की अवधारणा को किसने प्रतिपादित किया? तो स्टूडेंट उत्तर लिखिए आप लोग कि मानव विकास सूचकांक की अवधारणा का प्रतिपादन महबूब उल हक, महबूब उल हक पाकिस्तान अर्थशास्त्री हैं, उन्होंने किया। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न स्टूडेंट, इसको तैयार करके जाना आप लोगों को, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन नंबर आठवां था, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट, नो डाउट आपको होगा क्वेश्चन नंबर आठवें में स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां के लिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ स्टूडेंट यह बोल रहा है कि राष्ट्रीय विकास के प्राथमिक लक्ष्य कौन से होते हैं? राष्ट्रीय विकास के प्राथमिक जो लक्ष्य हैं कौन से होते हैं? तो स्टूडेंट देखिए उत्तर लिखे कि राष्ट्रीय विकास के अंतर्गत वे लक्ष्य प्राथमिक होते हैं जो बड़े पैमाने पर लोगों को लाभ पहुंचाते हैं। Student very very most important question number ninth, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर दसवें की बढ़ चलते हैं। आइए अति लघु उत्तरीय का लास्ट प्रश्न है आप लोगों का कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के कोई दो उद्देश्य बताइए। कह रहा है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के कोई दो उद्देश्य बताइए। तो देखिए स्टूडेंट उत्तर क्या लिखेंगे आप कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के दो उद्देश्य निम्न हैं। कौन कौन? तो पहला कि साधारण व्यक्ति को महंगाई से बचाना और दूसरा देश में आ सार्वजनिक कल्याण को प्राप्त करना। तो यह दो कारण है स्टूडेंट, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिए, दो उद्देश्य। Very very most important question बता यहाँ पे मैंने दस अति लघु उत्तरीय मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बता दिया, अब समाप्त हो गया। अब हम बढ़ेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न की ओर, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं, उनको आप देखने की कोशिश करेंगे, आप लोग नोट कीजिए। चलिए स्टूडेंट आपकी स्क्रीन पे आ गया लघु उत्तरीय प्रश्न। चलिए तो इसको फटाफट नोट कीजिए, जितना क्वेश्चन बताऊंगा सभी को याद करके जाना। देखिए पहला ही क्वेश्चन एनसीईआरटी का आ गया जो कि बहुत ही ज़्यादा मोस्ट है। कह रहा है कि प्रति व्यक्ति आय कम होने पर भी केरल का मानव विकास क्रमांक महाराष्ट्र से ऊंचा है, इसलिए प्रति व्यक्ति आय एक उपयोगी बिल्कुल नहीं है और राज्यों की तुलना के लिए इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। क्या आप सहमत हैं? चर्चा कीजिए। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर पहला आपकी स्क्रीन पे आ गया, इसको तो आपको किसी कीमत पे ही तैयार कर जाना पड़ेगा, एनसीईआरटी का प्रश्न स्टूडेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला क्लियर हो गया, तो हम बढ़ेंगे तुरंत अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर। क्वेश्चन नंबर दूसरा स्टूडेंट यह है कि धारणीयता का विषय किस विकास के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? ठीक है स्टूडेंट, धारणीयता का विषय विकास के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिए क्वेश्चन नंबर दूसरा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, मैं जैसा कि जानता हूँ कि इसका आंसर मैं पीडीएफ तैयार कर रहा हूँ, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। मैं एक दिन लाइव आऊँगा, आप लोगों को बता दूंगा, बहुत ही अच्छे ढंग से बता दूंगा कि कब पीडीएफ, बहुत ही समय से मैं पीडीएफ दूंगा, आप रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर, तब तक आप लोग अपने से खोज के भी लिखा कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा नोट कीजिए कि भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के किन स्रोतों का उपयोग किया जाता है, ज्ञात कीजिए। भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के किन स्रोत का प्रयोग किया जाता है, ज्ञात कीजिए। अब से पचास वर्ष पश्चात क्या संभावनाएं हो सकती है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न स्टूडेंट यह है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, इसको तैयार करके जाना आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर चौथा नोट कीजिए, कह रहा है कि पर्यावरण में गिरावट के कुछ ऐसे उदाहरणों की सूची बनाइए जो आपने अपने आसपास देखे हों। कह रहा है कि पर्यावरण में जो गिरावट हो रही है, कुछ ऐसे उदाहरण की सूची आप बनाइए जो अपने आसपास आप देख रहे हो, उन्हीं का उदाहरण अपने तरीके से भी बना के आप लिख सकते हैं। तो मात्र चार ही क्वेश्चन में लिया हूँ जो लघु उत्तरीय के मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर नहीं जाएगा इस चैप्टर से स्टूडेंट। अगर इस चैप्टर से देखा तो इन चारों में से ही टच होगा, बाहर एक भी प्रश्न जाने वाले नहीं है, तो इसको तैयार करके आपको चले जाना है, ठीक है। चलिए ये क्यों ये लघु उत्तरीय थे। अब हम लोग कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तर देखें, देखिए चार हो गया ना। एक क्वेश्चन और थोड़ा पूछा जाता है, उसको मैं भी डिस्कस कर लेता हूँ। एक क्वेश्चन और है जो बच गया था, आप लोगों को बता देता हूँ। ये क्वेश्चन ये है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के किन तीन महत्व को बताइए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट देखा था, मैंने पूछा था, इसलिए आपको बता दिया कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के किन तीन महत्व को बताइए, तो इसको भी देख के जाना है। चलिए अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ गया स्टूडेंट, चलिए उसको तो नोट कीजिए। जो सात नंबर के पूछे जाते हैं दीर्घ उत्तरीय, उसको नोट कीजिए। उसमें से मात्र तीन ही प्रश्न बताऊंगा। पहला नोट कीजिए, विकास मापने का संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मापदंड किन पहलुओं में विश्व बैंक के मापदंड से अलग है? बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट इस प्रश्न को तो आपको किसी कीमत पर तैयार कर जाना है। सात नंबर का सवाल है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न आपने नोट कर लिया। प्रश्न नंबर दूसरा नोट कीजिए। तो कह रहा है प्रश्न नंबर दूसरा कि विश्व बैंक विभिन्न वर्गों का वर्गीकरण करने के लिए किस प्रमुख मापदंड का प्रयोग करता है, इस मापदंड की सीमाएं क्या है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं दोनों, दोनों को नोट कर लीजिए स्टूडेंट, ठीक है। लास्ट आपका तीसरा है कि भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की छह कमियां लिखें। कह रहा है कि भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कितनी कमी लिखना है, छह कमियां लिखना है स्टूडेंट। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ये तीन प्रश्न मैंने आपको लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिया जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए स्टूडेंट, तो यह चैप्टर जो development है आपका विकास, ठीक है स्टूडेंट, विकास अर्थशास्त्र Economics का पहला चैप्टर था और ये संपूर्ण रूप से आपका कंप्लीट होता हुआ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और स्टूडेंट चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर ही लीजिए, ठीक है। और बेल आइकन को प्रेस ना करना भूलें, क्योंकि कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और सबसे पहले आप वीडियो को देखें। और बहुत ही अच्छे ढंग से स्टूडेंट तैयारी कीजिए कि आप जो भी आपका टारगेट पचासी हो, नब्बे हो, पंचानवे हो, देखिए मेरा टारगेट जो मैं पढ़ाने का तरीका है, मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो हंड्रेड परसेंट नब्बे प्लस वाला है। अगर इसको पूरा कवर करते हैं तो कोई रोक नहीं सकता आपको, नब्बे ये मेरी गारंटी है, ठीक है। चलिए अब आप पर निर्भर करता है कि आप किस ढंग से पढ़ते हैं। चलिए वीडियो आपको अच्छी लगे प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।